Hello friends, myself S K Sharma और आप देख रहे हैं YouTube channel learn to do coding, जिसमें मैं आपको C लैंग्वेज का लेक्चर नाइन दे रहा हूं और इसका टॉपिक है scanf and printf function in detail. देखिए, scanf और printf के बारे में आपने पहले भी पढ़ा होगा, लेकिन आज मैं इससे रिलेटेड कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो आपने पहले शायद ना सुने हों और ना ही उन्हें प्रैक्टिकली यूज़ किया होगा। तो मैं विद प्रैक्टिकल Turbo C में scanf और printf से रिलेटेड कुछ नई चीज़ें आपको रन करके भी दिखाऊंगा। अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिए और इस वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि scanf और printf की हर एक डिटेल आप अच्छी तरह से समझ पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इनपुट आउटपुट फंक्शंस टॉपिक है इनपुट आउटपुट फंक्शंस। इसमें there are many library functions available in C language for console input output, यानी कि इनपुट और आउटपुट करने के लिए बहुत सारे फंक्शंस हैं। इनमें से scanf और printf बस दो ही हम आज डिस्कस करेंगे, लेकिन इसके अलावा और भी फंक्शंस होते हैं। कंसोल इनपुट आउटपुट से मतलब है कीबोर्ड और मॉनिटर से रिलेटेड जो इनपुट आउटपुट फंक्शंस हैं। तो using them in C programs forms input output statements, यानी scanf और printf को जब हम यूज़ करेंगे तो उन स्टेटमेंट्स को बोलेंगे input output statements. Most common input and output functions are scanf and printf. To use them you must include the stdio.h header file. यानी एक हेडर फाइल का नाम है जो सबसे ऊपर हमें इंक्लूड करनी होती है। इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। The scanf function, ये आज हम पहली बार ही पढ़ रहे हैं इन वीडियोज़ में। The scanf function allows us to enter data from keyboard that will be formatted in a certain way. यानी कीबोर्ड से कोई भी डेटा इनपुट करने के लिए, एंटर कराने के लिए ये फंक्शन यूज़ होता है और इसे हम अपने तरीके से फॉर्मेट भी कर सकते हैं। इसे यूज़ करने का ये सिंपल सा सिंटैक्स है, इसे आप ध्यान से देखें। scanf, फिर ओपनिंग पैरेंथेसिस है, उसके बाद लिखा है format string comma list of addresses of variables, यानी कि जिन वेरिएबल में हमें डेटा इनपुट करना है उन सभी के एड्रेसेस हमें यहाँ पर देने होते हैं। तो here the format string contains the format specifiers, यानी फॉर्मेट स्ट्रिंग कोई सिंपल स्ट्रिंग नहीं होती बल्कि उसके अंदर फॉर्मेट स्पेसिफायर्स यूज होते हैं। इसकी पूरी टेबल है, वो अभी हम आगे देखेंगे। As shown in the following table that always begin with a percent sign, यानी सभी स्पेसिफायर परसेंट सिंबल से ही शुरू होते हैं। तो नेक्स्ट स्क्रीन पर हम अभी देखेंगे टेबल कौन कौन सी है, इसे और पढ़ लेते हैं। The list of addresses of variables are used so that scanf function can place the data received from the keyboard. यानी जब ये फंक्शन एग्जीक्यूट होता है उस वक्त जो भी डेटा कीबोर्ड से इनपुट किया जाता है वो कहीं ना कहीं स्टोर करना होगा, तो उसी के लिए हमें वेरिएबल के एड्रेसेस मेंशन करने होते हैं। The address of a variable is obtained by using address of operator ampersand. Ampersand इसे हम एड्रेस ऑफ ऑपरेटर भी बोलते हैं।
हालांकि इसके बारे में डिटेल में हम पॉइंटर नाम के कंसेप्ट में पढ़ेंगे, तब तक के लिए बस इतना समझ लीजिए कि ये ऑपरेटर हमें वेरिएबल के एड्रेसेस प्रोवाइड कराएगा। तो चलिए टेबल आगे बढ़ते हैं। The values that are supplied through the keyboard must be separated by either blanks, tabs और न्यू लाइंस। यानी अगर आप लगातार दो या दो से ज़्यादा वैल्यूज़ इनपुट कर रहे हैं तो उनके बीच में या तो ब्लैंक स्पेस लेंगे, टैब भी प्रेस कर सकते हैं, एंटर भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम डेटा इनपुट कर सकते हैं। एक और point, do not include the escape sequences such as slash N slash T in the format string. यानी जब हम प्रोग्राम में scanf फंक्शन यूज़ करेंगे तो scanf के अंदर फॉर्मेट स्ट्रिंग के अंदर एस्केप सीक्वेंसेस आपको यूज़ नहीं करने हैं। एस्केप सीक्वेंसेस आप जानते होंगे क्या होता है, नहीं पता है तो मैं एस्केप सीक्वेंसेस का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप मेरी एस्केप सीक्वेंसेस वाली वीडियो देखकर इन्हें समझ सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Most commonly used format specifiers used in scanf function are, तो ये होते हैं। इन फॉर्मेट स्पेसिफायर्स को मैंने कैटेगराइज किया है डेटा टाइप के अकॉर्डिंग। ये जो रेड कलर में आप डेटा टाइप्स देख रहे हैं, इन्हें ध्यान से देखिए। ये सब चीज़ें मैं आपको डेटा टाइप वाली वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आपको नहीं पता है तो मैं इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप मेरी वो वीडियो देख सकते हैं। तो देखिए, signed int, signed short, signed char, अगर इस टाइप के वेरिएबल आप इनपुट करना चाह रहे हो तो फॉर्मेट स्पेसिफायर होगा परसेंट डी। signed लॉन्ग, अगर लॉन्ग टाइप का वेरिएबल है तो एल डी। ऐसे ही unsigned int, unsigned short, unsigned char के लिए परसेंट यू होता है, unsigned लॉन्ग के लिए एल यू होता है, फ्लॉट के लिए percent F, float exponential notation में अगर इनपुट कराना है तो परसेंट स्मॉल ई या परसेंट कैपिटल ई, कुछ भी ले सकते हैं आप, आपकी मर्जी है। डबल के लिए percent L F, double exponential notation में percent L E, percent L E, long double में परसेंट कैपिटल एल एफ। यहाँ पे थोड़ा सा देखो डिफरेंस है, डबल में है स्मॉल एल स्मॉल एफ, लेकिन लॉन्ग डबल में है कैपिटल एल स्मॉल एफ। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। ऐसी लॉन्ग डबल एक्सपोनेंशियल नोटेशन में लेना है तो परसेंट कैपिटल एल ई या percent capital L capital E. इसके अलावा कैर के लिए परसेंट सी होता है, स्ट्रिंग के लिए परसेंट एस होता है। स्ट्रिंग के लिए मैंने अभी तक कोई डेटा टाइप आपको बताया नहीं है क्योंकि प्री डिफाइंड डेटा टाइप कोई अवेलेबल है ही नहीं सी में, लेकिन स्ट्रिंग मेंटेन करने का एक अलग ही तरीका है, वहाँ हम सीख लेंगे और परसेंट एस को वहाँ यूज़ करेंगे। इसके अलावा परसेंट परसेंट ये scanf फंक्शन में यूज़ नहीं होता, इसके बारे में आगे लिखा है used only with printf function to print percent. यानी अगर एक सिंगल परसेंट सिंबल आपको स्क्रीन में आउटपुट के फॉर्म में दिखाना है तो हम डबल परसेंट लेंगे, तब एक सिंगल परसेंट स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा। जैसे मैंने डबल बैकस्लैश बताया था बैकस्लैश प्रिंट करने के लिए, ऐसे ही डबल परसेंट परसेंट होता है जो कि एक सिंगल परसेंट प्रिंट करता है। तो ये फॉर्मेट स्पेसिफायर्स हैं और ये सब के सब scanf function में यूज़ होते हैं सिवाय लास्ट वाले के। तो चलिए आगे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे हमने दो वेरिएबल लिए यहाँ पर, float num one num two. अब scanf को ऐसे लिखेंगे, एक तो scanf function small letter में है, उसके बाद parenthesis percent F percent F comma address of num one comma address of num two. तो यहाँ पर आ, हल्की सी मिसप्रिंट हो गई है, चलिए मैं अभी साथ ही साथ इसे ठीक कर देता हूँ। यहाँ पे ओपनिंग डबल कोट्स रह गया है, तो यहाँ पे हम वापस आ गए हैं इसी स्क्रीन पर। तो देखिए फॉर्मेट स्ट्रिंग हो गई, डबल कोट से डबल कोट्स तक ये एक स्ट्रिंग है जिसमें परसेंट एफ दो बार यूज़ हो रहा है, यानी कि हम दो वेरिएबल में इनपुट करना चाह रहे हैं। तो कोमा के बाद हम दो एड्रेस बताएंगे, address of num one comma address of num two. इस एम परसेंट को हम एड्रेस ऑफ ऑपरेटर बोलते हैं। तो रन टाइम पर सपोज हमने ये इनपुट किया तो 12.34 नम वन में जाके सेव हो जाएगा और 78.90 नम टू में सेव हो जाएगा जब हम इस तरह से इनपुट करेंगे। कैसे इनपुट करते हैं चलिए प्रैक्टिकली मैं बता देता हूँ। ऐसा करते हैं, Turbo C पर चलते हैं और वहाँ पर इसे यूज़ करके देखते हैं। एक काम कर लेते हैं, हम यहाँ पर इस CODING को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं तो फटाफट काम हो जाएगा, मुझे टाइप नहीं करना पड़ेगा। ये बहुत अच्छी फैसिलिटी है इस Turbo C में। कंट्रोल we, ये देखिए CODING यहाँ पर आ गई। थोड़ा सा डबल कोट्स ठीक नहीं आ रहा था, उसे दोबारा टाइप कर लिया हमने। तो यह है देखिए परसेंट एफ परसेंट एफ के बीच में यहाँ पर स्पेस है, चाहे तो आप स्पेस ना लें, ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो इस तरह से हम इनपुट कर रहे हैं। तो कंट्रोल एफ नाइन, सपोज मैंने वन टू पॉइंट थ्री दिया और थ्री फाइव पॉइंट सिक्स दिया, तो पहला नंबर नम वन में और दूसरा नम टू में स्टोर हो गया होगा। एक काम कर लेते हैं, इन्हें प्रिंट करके देख लेते हैं। प्रिंट करके पता लग जाएगा कि वाकई में ये डेटा उसमें जा रहा है या नहीं जा रहा है। तो मैं यहाँ पर अभी हम printf function के बारे में डिटेल में आगे पढ़ेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर यूज़ करके दिखा रहा हूँ। यही फॉर्मेट स्पेसिफायर जो scanf में यूज़ हो रहे हैं उन्हें हम printf में भी यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए दोनों वेरिएबल की वैल्यू स्क्रीन पर आएगी। सपोज मैंने ये नंबर दिए तो देखिए ये प्रिंट हो रहा है। नम वन की वैल्यू वन टू पॉइंट थ्री आ रही आ रही है, twelve point three zero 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 zero. जब भी एक फ्लोट नंबर हम प्रिंट करते हैं तो टोटल सिक्स डिजिट डॉट यानी डेसिमल पॉइंट के बाद प्रिंट होती हैं। ऐसी नम टू की वैल्यू मैंने फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स ली थी, लेकिन वो दिखा रहा है forty five point five nine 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 eight. आप कह रहे होंगे फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स तो आई नहीं। असल में यहाँ क्या होता है कि कंप्यूटर का जो हार्डवेयर है वो इस तरह से बना होता है कि उसमें फ्लोटिंग पॉइंट नंबर बहुत ही डिफ़िकल्ट तरीके से स्टोर होते हैं तो हालांकि हम इसको अगर राउंड करें 45.6 ही आ जाएगा, लेकिन हल्का सा फ्रैक्शनली ये नंबर थोड़ा चेंज हो गया है, तो इसे आप गलत ना मानिए, ये बिल्कुल ठीक है। कंप्यूटर हार्डवेयर के रियल नंबर को स्टोर करने का जो मेथड है उस वजह से ऐसा हो रहा है। लेकिन इसी वीडियो में मैं इसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा, वीडियो के अंत तक आप बने रहना, आपको सब चीज़ क्लियर हो जाएंगी। तो ये टॉपिक आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से मैं रन करके दिखा देता हूँ। आप चाहें तो स्पेस के साथ भी इनपुट कर सकते हैं, क्योंकि एक ही scanf में हम यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए डेटा उसमें स्टोर हो रहा है और अब प्रिंट भी हो रहा है। तो चलिए वापस अपनी वीडियो पे चलते हैं। scanf function का ये एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया है। अब हम अगली स्क्रीन पे चलते हैं। अगला है printf function. The, this function outputs different type of data values like characters, string, integers, float, etc. by formatting the data with a string. यानी जितने भी टाइप के कांस्टेंट मैंने आपको बताए थे या डेटा टाइप बताए थे, उन सभी डेटाज को हम स्क्रीन पे प्रिंट कर सकते हैं। तो ये इसका सिंटैक्स है या जनरल फॉर्म भी कह सकते हो आप। Printf opening parenthesis format string comma list of variable. देखिए ये भी scanf जैसा ही है, बस scanf की जगह printf है और scanf में था list of addresses of variable, यहाँ है लिस्ट ऑफ वेरिएबल्स, यानी यहाँ हमें एड्रेसेस नहीं देने हैं, बस वेरिएबल की पूरी लिस्ट देनी है। Where the format string contains, format string में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। एक तो characters, data simply printed as they are, यानी कोई भी कुछ भी कैरेक्टर आप टाइप करेंगे वो एज इट इज प्रिंट होगा। कन्वर्जन स्पेसिफिकेशन और conversion characters that begin with a percent sign as shown in the table. अभी पिछले स्क्रीन पे जो हमने टेबल देखी है जिसमें percent D, percent L, L D वगैरह इतने सारे फॉर्मेट स्पेसिफायर थे, scanf function के लिए उन्हें हम फॉर्मेट स्पेसिफायर बोलते हैं, लेकिन printf function के लिए उन सभी को हम कन्वर्जन कैरेक्टर्स बोलते हैं। ये सब के सब परसेंट से शुरू होते हैं। इसके अलावा एस्केप सिक्वेंसेज ये आप पहले भी पढ़ चुके हो, slash N slash T etcetera, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पॉइंट अभी मैंने बताया कि percent D, percent F etcetera, इन सबको हम क्या बोलते हैं printf function में, कन्वर्जन कैरेक्टर्स। scanf में बोलते हैं फॉर्मेट स्पेसिफायर। चलिए यहाँ पर एग्जाम्पल आ जाता है। आप यहाँ देख रहे हैं एक मैं इंट वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, 9876 इसमें स्टोर किया है। फ्लॉट टाइप का वेरिएबल है, इसमें भी एक डेटा है। इसके अलावा केयर S T R square bracket, असल में कोई भी स्ट्रिंग स्टोर अगर करनी है तो उसका ये फॉर्मेट होता है। स्ट्रिंग अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, वहाँ हम इसे डिटेल में समझेंगे। फिलहाल इसे आप रट लें कि स्ट्रिंग वेरिएबल ऐसे क्रिएट होते हैं। इसके बाद मैं तीन printf यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। तो देखिए your account balance is colon, तो ये तो वो कैरेक्टर है जो एज इट इज़ प्रिंट हो जाएंगे। फिर मैंने लिया परसेंट डी, तो परसेंट डी प्रिंट नहीं होगा, बल्कि कोमे के बाद मैंने एन लिखा है तो एन की वैल्यू परसेंट डी की जगह प्रिंट हो जाएगी।
तो इस लाइन का आउटपुट ये आएगा, your account balance is colon nine eight seven six. Colon मैंने बस ऐसे ही दिखाया है, देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा, नहीं लगाना चाहते आप इसे ना लगाओ। दूसरा है printf स्लैश एन। अभी मैंने बताया था हम एस्केप सीक्वेंस यूज़ कर सकते हैं, तो आउटपुट अगली लाइन में आएगा, परसेंटेज इज प्रिंट हो जाएगा, परसेंट एफ प्रिंट नहीं होगा, इसकी जगह वाई की वैल्यू आ जाएगी, तो वाई की वैल्यू आ गई। ऐसे ही percent E comma Y, Y variable में ninety eight point seven six five four है, तो वो वैल्यू आ रही है एक्सपोनेंशियल फॉर्म में। इसी तरह से परसेंट एस लेके हम एस टी आर को भी प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए एक काम कर लेते हैं, इसे भी मैं आपको एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ। इस CODING को फिर से हम कॉपी कर लेते हैं, उसी प्रोग्राम में मैंने कॉपी कर लिया और printf में मान लिया मैंने लिख दिया address percent S comma S T R, ये वहाँ रह गया था स्क्रीन पे, तो यहाँ मैंने ले लिया है। तो ये है देखो, ये मैंने एक लाइन में दो वेरिएबल क्रिएट किए थे, आप इसे चाहें तो दो लाइन में भी ले सकते हैं। चलिए कंट्रोल एफ नाइन कर दिया मैंने और आउटपुट आ गया। तो आउटपुट को आप देखें, जो मैं वहाँ स्क्रीन पे दिखा रहा था पावर पॉइंट की स्लाइड में, वही यहाँ पे आ रहा है आउटपुट। और ये जो एड्रेस है, एड्रेस भी प्रिंट हो रहा है। मैंने यहाँ परसेंट एस लिया है, स्ट्रिंग के लिए परसेंट एस होता है, तो एस टी आर की वैल्यू यहाँ पे प्रिंट हो रही है। लेकिन यहाँ लास्ट लाइन को देखो, nine point eight seven six five four zero E plus zero one address, address उसी लाइन में आ रहा है। उसका रीज़न ये है कि यहाँ मैंने प्रोग्राम में एड्रेस से पहले स्लैश एन नहीं लिया। तो चलिए एक काम कर लेते हैं, आप समझ गए होंगे स्लैश एन अगर नहीं लेंगे तो अपने आप नेक्स्ट लाइन में आउटपुट नहीं आता। अब मैंने स्लैश एन ले लिया तो अब एड्रेस नेक्स्ट लाइन में आ रहा है। तो I think I think printf function आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ जो हम वेरिएबल यूज़ कर रहे हैं उनसे पहले एम परसेंट नहीं लगाया, एड्रेस ऑफ ऑपरेटर नहीं लगाया, क्योंकि address of operator scanf function में यूज़ होता है, printf में हम इसे यूज़ नहीं करते। तो चलिए वापस अपनी स्लाइड पे चलते हैं। अगला टॉपिक है मोर फॉर्मेटिंग ऑन इंटीजर्स। यही वो टॉपिक है जो मैं कह रहा था कि जो C लैंग्वेज की बाकी वीडियोस आप देखते होंगे उनमें ये चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी जो मैं बताने जा रहा हूँ। तो ये कोड है कुछ, इसे ज़रा ध्यान से देखें आप। तीन variable num one, num two, num three हमने क्रिएट किए हैं। एक में थ्री डिजिट नंबर है, एक में फाइव डिजिट नंबर है और एक में टू डिजिट नंबर है। फिर इन तीनों को हम प्रिंट कर रहे हैं। अगर आप इसे रन करके देखेंगे तो ये आउटपुट आएगा। आउटपुट मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सपोज करो हमें आउटपुट राइट अलाइन दिखाना था। एक बार फिर से आप पिछले पेज पे देखें, आउटपुट जो आ रहा था वो लेफ्ट अलाइन है, four fifty six, one, twelve thousand three hundred forty five और नाइन्टी एट लेफ्ट अलाइन होके आ रहे हैं। सपोज ये डेटा आप राइट अलाइन करके प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो अगर हम इस तरह से प्रिंट करना चाह रहे हैं तो कैसे करेंगे?
तो देखिए उस कोड में हमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। यहाँ ध्यान से देखें, मैंने परसेंट और डी के बीच में फाइव ले लिया। फाइव या सिक्स या सेवन कोई भी डिजिट ले सकते हैं आप। तो ये फाइव क्या है, ये असल में इसकी विथ है। इसका मतलब ये है कि जब नम वन की वैल्यू प्रिंट होगी तो उसमें जो भी डेटा है उसे प्रिंट करने के लिए टोटल फाइव पोजीशंस मिलेंगी। अब जैसे कि नम वन में थ्री डिजिट नंबर है, टोटल फाइव पोजीशन मिलेंगी, तो लेफ्ट में दो स्पेस आ जाएंगे। नम टू में ऑलरेडी फाइव डिजिट नंबर है और यहाँ भी मैंने फाइव विथ ली है, तो टोटल फाइव पोजीशन में ये फाइव डिजिट नंबर आ जाएगा। नम थ्री के केस में तीन स्पेस आ जाएंगे और टू डिजिट का ये नंबर है नाइन्टी एट वो आ जाएगा। तो स्पेसेस लेफ्ट साइड में आते हैं, इस वजह से नंबर्स राइट अलाइंड हो गए। तो राइट अलाइन देखने से ये नंबर, अगर आप इस तरह दिखाना चाह रहे हैं राइट अलाइन तो दिखा सकते हैं। आपने बैंक पासबुक देखी होंगी, उसमें जो नंबर्स लिखे होते हैं, अकाउंट का बैलेंस जो लिखा होता है, उसमें इतनी सारी एंट्रीज होती हैं, सबकी सब राइट अलाइंड होती हैं। तो उससे क्या है कि उन एंट्रीज़ की रीडेबिलिटी बढ़ जाती है, पढ़ के हमें बहुत जल्दी समझ में आता है कि क्या बैलेंस है। तो ऐसा ही कुछ हम यहाँ पे भी कर रहे हैं। तो ये सब क्यों पॉसिबल हो पाया, ये जो फॉर्मेट, ये जो कन्वर्जन कैरेक्टर्स हैं, percent D, percent L D, जितने भी इंटीजर्स वाले हैं उन सबके बीच में आप इस तरह से विथ यूज़ कर सकते हो। चलो थोड़ा सा और समझ लेते हैं। आ, यहाँ पे जो चीज़ अभी मैंने एक्सप्लेन किया है वही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। Here five between percent and D is the total width available to the value for display, यानी फाइव की जगह कुछ भी ले सकते हो, वो टोटल विथ हो जाएगी। If the number is smaller than five digit then remaining left side position will be filled with spaces. ये मैंने पिछली पेज पे आपको समझा ही दिया, लेफ्ट साइड में स्पेस आएंगी। लेकिन अब एक और पॉइंट आता है, if you want to fill the remaining left side position with zeros you have to mention zero like this, यानी आप जीरो भी दिखा सकते हैं। जीरो दिखाने के लिए आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा, आपको विथ जो भी आपको बतानी है उससे जस्ट पहले जीरो मेंशन करना होगा। तो अगर आप इस तरह से रन करेंगे तो जो लेफ्ट साइड में स्पेसेस आ रहे थे उनकी जगह जीरो आना शुरू हो जाएगा। हालांकि जीरो आने से इस नंबर की वैल्यू पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि लेफ्ट साइड में जीरोज आ रही हैं। अब भी 456 है ये, पहले भी 456 था, लेकिन अगर आप जीरो दिखाना चाह रहे हैं तो आप इस तरह से दिखा सकते हैं। तो ये फॉर्मेट जो है, फॉर्मेट स्ट्रिंग के अंदर परसेंट डी जो है इसके अंदर आपको जीरो मेंशन करना होगा। केवल जीरो ही कर सकते हैं, कोई और चीज़ नहीं करनी है। तो आई थिंक ये समझ में आ गया होगा। अभी मैं इसको रन करके भी दिखाऊंगा। एक चीज़ और है यहाँ पर, if you want to show the numbers left aligned and remaining position filled with spaces on the right side, मतलब आप चाह रहे हैं कि नंबर लेफ्ट साइड ही आए और स्पेसेस राइट साइड आ जाएं, तो फिर आप यहाँ जीरो की जगह माइनस ले लेंगे, तो ये नंबर्स लेफ्ट साइड में आ जाएंगे और जो स्पेसेस हैं वो राइट साइड में आएंगे। आप सोच रहे होंगे स्पेसेस तो दिख ही नहीं रहे, स्पेसेस तो कभी दिखते ही नहीं है। तो यहाँ पर दो स्पेस हैं सिक्स के बाद, लास्ट वाले में नाइन्टी एट के बाद थ्री स्पेसेस हैं। तो अगर हम उसी लाइन में कुछ और डेटा प्रिंट करेंगे तो फिर हमें स्पेसेस देख के समझ में आ जाएगा कि हाँ स्पेसेस हैं।
तो अगर आप ऐसा करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं। चलिए हम इसे एक बार रन करके देख लेते हैं। फिर से मैं यहाँ से इन्हें कॉपी कर लेता हूँ, C लैंग्वेज में चलते हैं, पेस्ट कर लिया मैंने। तो सबसे पहले मैं ऐसा करता हूँ, परसेंट फाइव डी यूज़ करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए लेफ्ट साइड में 456 के लेफ्ट में दो स्पेस हैं, 98 के लेफ्ट में स्पेसेस हैं। अगर मैं इनसे पहले जीरो ले लूँ तो अब देखिए वो एम्प्टी पोजीशन जो थी वो जीरो से फिल हो गई। और अगर मैं यहाँ पर अब स्लैश एन हटा दूँ, एक स्पेस ले लेता हूँ, तो देखिए एक ही लाइन में आउटपुट आ रहा है। इस आउटपुट को देख के भी आपको आ, ये चीज़ समझ में आ रही होगी कैसे प्रिंट हो रहा है। और अब मैं जीरो की जगह माइनस लेके दिखा देता हूँ। अब देखिए 456 के राइट में दो स्पेस आ रहे हैं, सिक्स और सेकंड के एस में काफ़ी गैप है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ वाकई में स्पेसेस प्रिंट हो रहे हैं। और ये सब माइनस की वजह से हो रहा है, माइनस फाइव की वजह से राइट साइड में स्पेसेस आ रहे हैं। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। चलिए मैं बिना माइनस फाइव के दिखाता हूँ, क्या वाकई में अब इतना गैप आएगा जितना पिछली बार आ रहा था? नहीं आ रहा है। 456 के राइट में केवल एक स्पेस है जो मैंने यहाँ एस से पहले लिया है, एक्स्ट्रा स्पेस नहीं आ रहे हैं। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कैसे हम विथ सेट करते हैं और कैसे उसे अपने प्रोग्राम में यूज़ करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है more formatting on real numbers. जिस तरह से मैंने इंटीजर नंबर्स के लिए फॉर्मेटिंग बताई है, ऐसे रियल नंबर के लिए भी होती है। यहाँ पर आप देखें num one, num two, num three, तीन फ्लॉट वेरिएबल लिए हैं और फ्लॉट के लिए परसेंट एफ होता है conversion कैरेक्टर। इसके बीच में मैंने टेन ले लिया, इसका मतलब टोटल टेन पोजीशन मिलेंगी इसे प्रिंट होने के लिए। तो ज़रा ध्यान से देखें, one two three point four five six seven eight seven, इसका मतलब ये है टोटल टेन डिजिट हैं इसमें ऑलरेडी, वही प्रिंट हो रही हैं। डॉट यानी डेसिमल पॉइंट को भी आप काउंट करेंगे यहाँ पर, टोटल टेन सिंबल्स हैं। नाइन्टी एट वाले में एक स्पेस आ रहा है, लेकिन ये क्या सेवन सिक्स फाइव था, seven six four triple nine हो गया। इसका रीज़न वही है जो अभी मैंने आपको समझाया था कि कंप्यूटर हार्डवेयर की वजह से ऐसा हो रहा है। चलिए इसका सॉल्यूशन मैं अभी बताऊंगा आपको, लेकिन आप समझ गए होंगे टोटल इन दोनों नंबर को भी टेन पोजीशन मिल रही है, जिनमें से नाइन सिंबल प्रिंट हो गए और एक में स्पेस आ गया। और जैसे अभी इंटीजर में बताया था वैसे ही अगर आप यहाँ जीरो लेते हैं तो ये एम्प्टी पोजीशन में जीरो आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
We can also specify the number of digits after decimal point to be printed like this. तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, टोटल विथ जैसे टेन बताई तो पॉइंट टू हमें बताना होगा। इसका मतलब हम डेसिमल पॉइंट के बाद टू डिजिट देखना चाह रहे हैं। तो तीनों printf में मैंने ऐसा ही किया। अब देखिए आउटपुट 123.46, अपने, उसने अपने आप ही नंबर को राउंड कर लिया। ये जो पॉइंट के बाद है four five six seven eight nine round होकर फोर सिक्स हो गया। ऐसे ही ninety eight point seven six हो गया और उधर ninety eight point zero zero हो गया। बाकी पोजीशन में स्पेसिस आ रहे हैं। तो इस तरीके से आउटपुट आ रहा है। चलिए मैं आपको ये रन करके भी दिखा देता हूँ। फिर से मैं इस कोड को हटा के कंट्रोल वी कर दिया मैंने, वहाँ यहाँ पे आ गया। तो कंट्रोल एफ नाइन, तो ये देखिए इस तरह से आउटपुट आ गया है यहाँ पे। और यहाँ पर लेफ्ट साइड में स्पेसेस आ रहे हैं। अगर आप देखना चाह रहे हैं कि कितने स्पेस हैं तो चलिए जीरो लगा देते हैं। तो जीरो से एक बार काउंटिंग हो जाएगी। कंट्रोल एफ नाइन, तो देखिए जीरो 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 जीरो, चार जीरो हो गई, one two three decimal point चार ये हो गए आठ और फोर सिक्स दो ये हो गए टेन। टोटल विथ टेन है तो टेन पोजीशंस में ही पूरा आउटपुट आएगा। तीनों नंबर ऐसे ही प्रिंट हो रहे हैं। नाइन्टी एट वालों में पाँच जीरो आ गई हैं, तो इस तरीके से आउटपुट आ रहा है और पॉइंट के बाद दो ही डिजिट यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है। तो आप समझ गए होंगे printf function में फ्लॉट नंबर प्रिंट करने के लिए डेसिमल पॉइंट के बाद कितनी डिजिट प्रिंट करनी है वो आप अपने आप डिसाइड कर सकते हैं। सपोज करो आप टू नहीं थ्री चाह रहे हैं तो आप थ्री ले सकते हैं, तो पॉइंट के बाद तीन तीन डिजिट आ रही है, उस हिसाब से नंबर आउटपुट में आ रहा है। तो आई थिंक आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, और जहाँ लिखा है Learn to do coding इसे टच करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और आगे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं बनाने वाला हूँ, प्रोग्रामिंग से रिलेटेड ज़्यादा वीडियोस बनाऊंगा मैं। अब आगे बहुत सारे प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन में आपको वीडियोज़ मिलेंगी उन्हें देखते रहिए और C लैंग्वेज सीखते रहिए। Thank you.